अत्यंत प्रसन्नता का विषय है कि आज दूरदर्शन देहरादून के तत्वावधान में साहित्यिकी कार्यक्रम के अंतर्गत हिंदी कवि गोष्ठी का आयोजन किया गया है। इस गोष्ठी में शहर के अनेक गणमान्य रचनाकार उपस्थित हैं। उनमें श्री पृथ्वी सिंह रावत जी, जो गीत, गज़ल और कविताओं के माध्यम से साहित्य में अपना स्थान रखते हैं, उनका हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। उनके साथ मेरे दाहिने पार्श्व में हैं श्रीमती डौली डबराल जी, जो अनेक पुस्तकों की रचयित्री हैं, निरंतर साहित्य में अपनी उपस्थिति दर्ज करती हैं, कविताओं के माध्यम से, गीत गज़लों के माध्यम से, पद्य ही नहीं गद्य में भी आपने अफ्रीका हाउस जैसी पुस्तक लिख करके एक नई पहचान बनाई है। आज देहरादून के इस दूरदर्शन के कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मेरी बाईं बाईं ओर आदरणीय श्रीमती बीना बेंजवाल जी हैं, जो कविता के क्षेत्र में हिंदी और गढ़वाली दोनों ही भाषाओं में एक विशिष्ट पहचान रखती हैं। आपने कोश साहित्य को नितांत समृद्ध किया है और कोश में हिंदी गढ़वाली कोश के रूप में आपकी अपार ख्याति है। आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। और बीना जी के बगल में आदरणीय कमलेश्वरी मिश्रा जी हैं, जो निरंतर हिंदी गीतों के माध्यम से, हिंदी कविताओं के माध्यम से साहित्य में अपना स्थान रखती हैं, अपनी पहचान रखती हैं। आपने आठ पुस्तकें लिखी हैं। आपका हार्दिक स्वागत है इस दूरदर्शन की इस काव्य गोष्ठी में। और मैं डॉक्टर रामविनय सिंह एक कवि हूँ, संस्कृत, हिंदी और उर्दू तीनों ही भाषाओं में लिखता हूँ। मेरी नौ पुस्तकें प्रकाशित हैं। तो यह कवि संगोष्ठी आगे बढ़ती है। मैं प्रथम क्रम में श्री पृथ्वी सिंह रावत जी को आमंत्रित करता हूं कि अपनी रचनाओं के माध्यम से आप इस वातावरण को नई दिशा दें। पृथ्वी सिंह रावत जी।
आज हमारे देश में, हमारे समाज में कन्या भ्रूण हत्या एक बहुत बड़ी ज्वलंत समस्या है। तो इसी के ऊपर मैंने एक छोटा सा गीत लिखा है, वो आपको सुनाता हूँ।
स्वागत।
फूल को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों, फूल को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों, राह में कांटे बहुत, उनको कुचलिए
बहुत
बहुत अच्छे, बहुत
दोस्तों।
ही सुंदर,
बढ़िया, वाह
वाह,
फूल
वाह वाह।
वाह।
बहुत सुंदर,
को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों। पहला बंद है। जिस कली को तुमने मसला, क्या पता वो कौन थी। जिस कली को तुमने मसला, क्या पता वो कौन थी। बन तो सकती थी वो इंदिरा, तब मगर वो मौन थी।
बहुत सुंदर,
वाह वाह, बहुत अच्छे,
बहुत अच्छा,
धन्यवाद।
बहुत बढ़िया।
गिर चुके हो तुम बहुत, अब तो संभलिए दोस्तों।
वाह वाह वाह।
बहुत सुंदर।
गिर चुके हो तुम बहुत, अब तो संभलिए दोस्तों। फूल को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों। दूसरा बंद है। नार ही नारी के दुश्मन, क्या गजब ये हो रहा।
हम्म,
नारी ही नारी की दुश्मन, क्या गजब ये हो रहा। अपने ही अस्तित्व को संसार सारा खो रहा। नारी के बिना समाज का कोई अस्तित्व है
बहुत सुंदर,
बहुत बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
ही नहीं।
बहुत सुंदर,
कि अपने ही अस्तित्व को संसार सारा खो रहा। बेटी ही है कल की माता, ये समझिए दोस्तों।
बहुत सुंदर, बहुत
बहुत सुंदर।
बेटी ही है कल की माता, ये समझिए दोस्तों।
अच्छा, वाह,
फूल को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों।
बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया,
अंतिम बंद है।
जी।
कब छटेगी काली बदली, कब सवेरा होएगा।
हम्म हम्म,
कब छटेगी काली बदली, कब सवेरा होएगा। कौन सूने आसमां पे चांद लाके बोएगा।
बहुत सुंदर,
कौन सूने आसमां पे चांद लाके बोएगा। रोशनी को और रोशन कर दिखाओ दोस्तों। रोशनी को और रोशन कर दिखाओ दोस्तों।
बढ़िया बढ़िया, बहुत
बहुत अच्छा,
फूल
अच्छे, बहुत अच्छे,
बहुत अच्छा, वाह,
को खिलने से पहले मत मसलिए दोस्तों।
बहुत सुंदर,
राह में कांटे बहुत, उनको कुचलिए
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
वाह,
धन्यवाद
बहुत।
बहुत सुंदर।
धन्यवाद।
बहुत अच्छी रचना। कन्या भ्रूण हत्या को केंद्र में लेकर के अभी प्रस्तुत कर रहे थे श्री पृथ्वी सिंह रावत जी।
मित्रों, इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं एक ऐसी कवयित्री के पास चलना चाहता हूँ जिनके स्वर में माधुर्य है, जिनकी वाणी कविता को ऐसा स्वर सौंपती है जिससे कविता शब्द ब्रह्म नाद ब्रह्म के रूप में रूपांतरित होकर के मन प्राणों में गूंज जाती है। तो ऐसी कवित्री हैं हमारे बीच श्रीमती कमलेश्वरी मिश्रा जी।
कविता मिजाजों की दुनिया। है मिजाजों की दुनिया, है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले। है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले। मिलते मिलते बिछुड़ जाए, पता क्या चले।
वाह वाह
मिलते मिलते बिछुड़ जाए, पता क्या चले। है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले। रूठने का सलीखा भी आता इन्हें, रूठने का सलीखा भी आता इन्हें।
वाह,
हम मनाने की जिद में अड़े हैं अभी।
बहुत अच्छा, वाह।
बहुत बहुत
रूठने का सलीखा भी आता इन्हें, हम मनाने की जिद में अड़े हैं अभी। है मिजाजों की दुनिया, है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले। गौर करना भी इनकी फितरत नहीं, गौर करना भी इनकी फितरत नहीं। हम मनाने की जिद पाले हुए, गौर करना भी इनकी फितरत नहीं।
वाह।
हम मनाने की चाहत पाले हुए। है मिजाजों की दुनिया, है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले। मिलते मिलते बिछुड़ जाए, पता क्या चले, पता क्या चले।
बहुत अच्छा।
रोज यूं ही गुजरते हमें देख कर, रोज यूं ही गुजरते हमें देख कर, फासले बन के रह जाते अरमा सभी। रोज यूं ही गुजरते हमें देख कर, फासले बन के रह जाते अरमा सभी। है मिजाजों की दुनिया, है मिजाजों की दुनिया, पता क्या चले।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे,
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
मिलते
बहुत सुंदर,
वाह,
मिलते बिछुड़ जाएं, पता क्या चले, पता क्या चले।
बहुत अच्छी कविता श्रीमती कमलेश्वरी मिश्रा जी ने पढ़ी और इस क्रम को आगे बढ़ाता हूँ और चलता हूँ अब एक ऐसी कवित्री के पास जो कहती हैं कि मैं स्वर में नहीं सुनाती, लेकिन शब्द के भीतर भी एक प्रकार की अनुरणना होती है, शब्द भी अपने भीतर बजते हैं, तो उनके भीतर काव्य के जो शब्द हैं एक अलग प्रकार का नाद उत्पन्न करते हैं शब्द।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा,
ऐसे नाद को, शब्द को नाद देने वाली कवयित्री आदरणीय बीना बेंजवाल जी हमारे बीच हैं। मैं उन्हें बड़े आदर के साथ, बड़े सम्मान के साथ आमंत्रित करता हूं। आदरणीय बीना बेंजवाल जी।
प्रस्तुत है कविता बेटियों को मायके बुलाता है पूस।
क्या बात,
बेटियों को मायके बुलाता है पूस, अपनी जड़ों से उन्हें मिलाता है पूस। बेटियों को मायके बुलाता है पूस, अपनी जड़ों से उन्हें मिलाता है पूस।
बहुत सुंदर,
और बर्फ सी पिघल जाती है बारहमासी पीड़ा, जब पास चूल्हे के बेटियों को बैठाता है पूस, जब पास चूल्हे के बेटियों
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर,
को बैठाता है पूस। घास लकड़ी का बोझ उनके सिर से उतार, घास लकड़ी का बोझ उनके सिर से उतार, उन्हें खूब हंसाता गुदगुदाता है पूस, उन्हें खूब हंसाता गुदगुदाता है पूस। और झुमैलो लगा संग उनके गुनगुना, झुमैलो लगा संग उनके गुनगुना, लोक की लय और रीत बचाता है पूस, लोक की लय और रीत बचाता है पूस।
बहुत सुंदर, बहुत अच्छी रचना,
बेटियों को मायके बुलाता है पूस, अपनी जड़ों से उन्हें मिलाता है पूस, अपनी जड़ों से उन्हें मिलाता है पूस। बाड़ी सत्तू कभी भुने अनाज की खुशबू, पुराने लोगों को ये बातें याद होंगी
वाह,
वाह, बहुत सुंदर,
कि बाड़ी सत्तू कभी भुने अनाज की खुशबू, कभी अरसे के तेके लगाता है पूस, कभी अरसे के तेके लगाता है पूस। और मकरैण का कौथिक दिखा करता है विदा, मकरैण मकर संक्रांति, कि मकरैण का कौथिक दिखा करता है विदा, गुनगुनी धूप सा बेटियों को बहाता है पूस, गुनगुनी धूप सा बेटियों को बहाता है पूस।
बहुत सुंदर,
बहुत अच्छे।
इन शहरों ने भुला दी है जिन गांवों की सुध, इन शहरों ने भुला दी है जिन गांवों की सुध, उनकी खुद मन में लगाता है पूस, उनकी खुद मन में लगाता है पूस। और आओ लौट चलें हम भी अपनी जड़ों की ओर, आओ लौट चलें हम भी अपनी जड़ों की ओर, पहाड़ी धारों से धाद लगाता है पूस, पहाड़ी धारों से धाद लगाता।
बहुत अच्छा, वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। और इस क्रम को आगे बढ़ाता हुआ अब मैं एक ऐसी कवयित्री की ओर चलता हूँ जो कविता, गीत, गजल हर विधा में, गद्य पद्य की अनेक विधाओं में कलम चलाती हैं और बहुत मधुर कंठ भी आपके पास है, डौली डबराल जी।
चार पंक्तियाँ नारी के लिए प्रस्तुत कर रही हूँ। नारी को सदा दबाते क्यों हो, विद्रोही होने को उकसाते क्यों हो, चलने दो उसे उसकी चुनी राह पर, उसके पथ पर कांटे बिछाते क्यों हो।
बहुत अच्छा, वाह।
और कभी-कभी नारी के जीवन में ऐसे मित्र भी होते हैं जो उसका हर संकट में साथ देते हैं। ज़रूरी नहीं है कि स्त्री और पुरुष के मध्य में कुछ हो ही। ऐसे एक सुंदर सा गीत आपके सामने प्रस्तुत करने का कोशिश कर रही हूँ।
जी, स्वागत, स्वागत।
ऐसी प्रीत निभाही तुमने, हर संकट में साथ दिया।
बहुत खूब, बहुत सुंदर, हम्म,
ऐसी प्रीत निभाही तुमने, हर संकट में साथ दिया। उलझे उलझे से प्रश्नों के उत्तर बन कर साथ दिया।
बहुत सुंदर।
ऐसी प्रीत चाहे निर्मोही हो कितने, पर कुछ वचनों की खातिर ही छोड़ जगत की, छोड़ जगत की, छोड़ जगत की रीत को तुमने जीने का अधिकार दिया।
सी प्रीत। जब जब बाण चले व्यंगों के, जब जब बाण चले व्यंगों के, तुमने खींची प्रत्यंचाएं, मुखर हुए तुम, मुखर हुए तुम, मुखर हुए तुम, मौन त्याग कर शब्दों से फिर साथ दिया।
बहुत सुंदर, बहुत खूब, बहुत खूब,
बहुत सुंदर, वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी कविता है।
ऐसी प्रीत। मेरे सागर से जीवन पर लिख दी जल से नेह लकीरें, तन की प्रीत, तन की प्रीत, तन की प्रीत न चाही कबहूँ, बन संबल बस साथ दिया। ऐसी प्रीत। कष्ट भरे झंझावात में, कष्ट भरे झंझावात में, तुम पतवार बने थे मेरी। जब जब संकट में थी नौका, जब जब संकट में थी नौका, तुमने ही तो पार किया।
बहुत अच्छा, वाह,
बहुत खूब, बहुत सुंदर।
ऐसी प्रीत। अंतिम बंद पेश कर रही हूँ। ठौर न पाया जब इस जग में, ठौर न पाया जब इस जग में, तुमने ऐसा नगर बसाया।
बहुत अच्छा,
बने रहे तुम, बने रहे तुम, बने रहे तुम, प्रहरी चौकस रक्षक बन भय दान दिया।
बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर, वाह।
ऐसी प्रीत निभाई तुमने, हर संकट में साथ दिया। उलझे उलझे से प्रश्नों के उत्तर बन के साथ दिया। ऐसी प्रीत। धन्यवाद।
ऐसी प्रीत निभाई तुमने, हर संकट में साथ दिया। ये थी डौली डबराल जी, जिन्होंने सुमधुर कंठ से अपने गीत को यहाँ पर प्रस्तुत किया। और अब इस काव्य गोष्ठी को आगे बढ़ाते हुए मैं काव्य पाठ हेतु आमंत्रित करना चाहती हूँ उस कवि को जो न केवल सुमधुर कंठ के धनी हैं, वे गीतकार हैं, डीएवी पीजी कॉलेज में संस्कृत विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो आदर के साथ काव्य पाठ हेतु आमंत्रित कर रही हूँ डॉक्टर रामविनय सिंह जी को कि वो अपनी रचना का पाठ करके हम सबको आह्लादित करें।
स्वागत।
तो जब कभी पहाड़ के ऊपर जब अग्नि की लपटें पेड़ पौधों और बहुत से पंछियों के आशियानों को, जीव जंतुओं के आवास को झुलसाती हुई दिखाई पड़ती है, तो कवि का हृदय कैसे द्रवित होता है, कैसे पीड़ित होता है, इस चित्र को, इस भाव को एक गीत के माध्यम से आपके सामने रखना चाहता हूं और कहता हूं।
स्वागत है।
वाह।
आग आग खेली है तुमने हिम के आंगन में, कि आग आग खेली है तुमने हिम के आंगन में, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में,
वाह वाह, बहुत अच्छे,
बहुत सुंदर, बहुत
कि
बहुत बढ़िया।
खूब, बहुत सुंदर,
झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में, कि जाने कितना दर्द परोसेगी मानव की भूल,
वाह
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
भस्म हुई खुशियों के तल पर उगते बड़े
वाह वाह, बबूल, वाह वाह,
बहुत खूब, बहुत खूब,
बबूल, उगते बड़े बबूल, कि हिमगिरि के ये तपते आंसू, कि हिमगिरि के ये तपते आंसू बहुत तपाएंगे,
वाह।
देख रहा कवि उस भविष्य का दृश्य नहीं अनुकूल,
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
बहुत बढ़िया, बहुत खूब, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
दृश्य नहीं
बहुत बहुत
बहुत सुंदर।
अनुकूल।
बहुत सामयिक।
चिनगारी तुमने ही रख दी, चिनगारी तुमने ही रख दी शीतल चंदन
अरे तुमने ही
आहा, क्या बात है, क्या बात है,
बहुत खूब,
में।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
बहुत खूब।
झुलसे झुलसे पेड़ रो, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में, नंदन कानन में।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर,
कि आग आग खेली है तुमने हिम के आंगन में, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
समसामयिक, बहुत।
कि तुमने सिर्फ घरों दे अपने देखे पले बढ़े।
क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
मनुष्य के लिए कह रहा हूँ, मानव
जी जी जी
बहुत खूब, बहुत बिल्कुल
जाति के लिए कह रहा हूँ
जी,
सटीक।
कि तुमने सिर्फ घरों दे अपने देखे पले बढ़े, तुम बस औरों के पथ पर ही हरदम चले चढ़े, हरदम चले चढ़े।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर,
तुम क्या जानो स्वाभिमान का जीवन क्या होता,
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है,
तुम क्या जानो स्वाभिमान का जीवन क्या होता। तुमने नहीं कभी औरों की खातिर भाव गढ़े,
क्या बात है, बहुत सुंदर,
वाह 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 वाह,
तुमने नहीं कभी औरों की खातिर भाव गढ़े।
बहुत सुंदर।
कि पंछी के चूजे, पंछी के चूजे भड़भूजे से
अरे
वो बहुत मार्मिक, बहुत सुंदर,
बिखरे वन
सुंदर, बहुत सुंदर जी,
बहुत सुंदर, बहुत।
में, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में,
बहुत सुंदर,
बहुत
नंदन
सुंदर,
सुंदर, बहुत
कानन में। कि आग आग खेली है तुमने हिम के आंगन में, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में।
बहुत
बहुत सुंदर,
कहता हूँ, कि धरती क्या होगी जब उस पर पेड़ नहीं होंगे।
क्या बात है, बहुत सुंदर।
कल्पना करके देखें कि कैसा दृश्य होगा कि धरती क्या होगी जब उस पर पेड़ नहीं होंगे, बहती नदी छलकते झरने ढेर नहीं होंगे, ढेर नहीं होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
सोन चिरी मोनाल न होंगे, तीतर और
वाह, क्या बात है, क्या
वाह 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 वाह,
बटेर।
बात है, बहुत सुंदर।
बहुत अच्छे।
मोन सोन चिरी मोनाल न होंगे, तीतर और बटेर। जंगल की क्या शोभा हो जब शेर नहीं
अरे वाह, बहुत
वाह वाह
वाह
सुंदर, गजब गजब
होंगे,
वाह वाह वाह,
गजब,
बहुत अच्छे,
जब शेर नहीं
बहुत सुंदर, बहुत
बहुत अच्छे,
बहुत सुंदर, बहुत
अच्छे, बहुत अच्छे,
होंगे।
सुंदर,
बहुत अच्छे।
कि मानवता पर आज यहाँ, मानवता पर आज यहाँ सब हंसते मधुबन
वाह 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 वाह
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
में, सब हंसते मधुबन
वाह।
क्या बात है, क्या बात
में। झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में,
नंदन, वाह
है, गजब,
झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में। और अंतिम बंद है
बहुत सुंदर। स्वागत।
कि पत्थर ने दिल पर पत्थर रख पीड़ाएं सहली, पत्थर ने दिल पर पत्थर रख पीड़ाएं सहली, रो रो कर बर्फीले पर्वत ने बातें कहली,
कह ली, बहुत अच्छे,
क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर,
रो रो कर बर्फीले पर्वत ने बातें कहली।
बहुत बढ़िया।
देवदारू की होम हो रही पावनता चुप है, देवदारू की होम हो रही पावनता चुप है।
चुप है, वाह वाह वाह
झुलसी रम्य कछारे अपने मन ही मन ढहली, कि झुलसी रम्य कछारे अपने मन ही मन ढहली।
वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
इस निसर्ग की व्यथा कथा, इस निसर्ग की व्यथा कथा छाई हर चितवन में, छाई हर चितवन में, कि झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में, आग आग खेली है तुमने हिम के आंगन में, झुलसे झुलसे फूल रो रहे नंदन कानन में,
बहुत सुंदर, बहुत खूब, बहुत खूब,
बहुत अच्छे डॉक्टर साहब,
नंदन कानन
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर रचना, बहुत
बहुत अच्छे डॉक्टर साहब।
में।
सुंदर, समसामयिक, बहुत सुंदर।
और इस प्रकार यह कवि गोष्ठी पूर्णता को प्राप्त होती है। आज के इस यज्ञ में, काव्य यज्ञ में पधारे हुए जो रचनाकार हैं, आप सबको हार्दिक हार्दिक बधाइयाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।